हेलो दोस्तों कैसे हैं आप तो दोस्तों टेक्निकल ग्यानी के एक और एसेंसल वीडियो में मैं आपके लिए आज एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट की अन्बॉक्सिंग तो नहीं करूंगा लेकिन उसके रिव्यू के बारे में आपको बताऊंगा और सारा उसका तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो सेयर करें और लाइक करें ताकि हमारा उससा इसी तरह से बढ़ा रहें और हम आपके लिए बेस्ट कंटेंट एवर एवर लाते ही रहें और हमें उससा बढ़ता है तो हम हमेशा आपको बेस्ट देने की कोशिस करते हैं तो आसा करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे चलिए शुरू करते हैं वीडियो और देखते हैं अपने एक एसेंशल प्रोड़क्ट के रिव्यूज कि इस प्रोड़क्ट को आपको लेना चाहिए कि इसको आपको नहीं लेना चाहिए सारी चीजिए दोस्तो स्टार्ट करते हैं Embrane से उसके बार में 빠a माय से बि- compare करूँगा Embrane का जो भी時間 कॉनस बताऊंगा फीर माय का प्रोज कॉन्स बताऊंगा आपको तो दोस्तो सबसे बड़ा प्रोज Embrane का बड़ा कहिया च्छोटा कहिया लेकिन Embrane के साथ आपको एक soft pouch cover मिलता है जिससे कि आपको उसको मतलब carry करने में आपको comfortable रहता है या कि कहीं पे भी आप उसको hang करके charge कर सकते हैं as well as आपके product में spots नहीं आते हैं और अगर बात करें MI के power bank की तो इसमें जो है आपको soft pouch किसी भी प्रकार को कोई pouch नहीं मिलता तो carry करने में आपको problem हो सकती है बट में भी आप manage कर सकते हैं लेकिन एम्बरे में ये plus है और friends अगर हम बात करें या my power bank की तो इसका सबसे बड़ा प्रोज यह है कि 18 watt fast charging के साथ ये आपको provide करता है तो आपका phone rapidly charge हो जाता है जबकि अगर बात करें एम्बरेंग की तो ये आपको only 10 watt की charging प्रोवाइड कराता है और चार्जिंग input बहुत important है power bank में क्योंकि आप जानी रहे 20,000 mAh की battery के power bank में अगर आपका power input micro USB है तो एक drop है किसे माना जा सकता है अगर आप इसके साथ adjust कर सकते एनफ टाइम है कि आपने charging पे छोड़ दिया तो अलग बात है बट यही एक pros and cons का difference है कि एम्बरेंग power bank में type c charging input आपको provide करता है जब कि MI में आपको सिर्फ और सिर्फ micro USB charging input provide करता है and next most important friends point जो है कि आपको membrane में जो है power switch provide करता है as well as MI में भी आपको power switch provide करता है लेकिन दुनों difference ही है कि membrane के power switch में प्रोज इस तरह से है कि आगर आप इसे on करते हैं तो automatic यह on होने के बाद बंद हो जाता है जब आपको इसे off करने की जोगत नहीं पड़ती इसकी LED lights off हो जाती है automatic way पे तीन चार सेकंड में या तो 2-3 सेकंड में off हो जाती जबकि MI के power bank में आप अगर इसे on करते हैं तो इसकी lights off नहीं होती है तो यह drawback है और जबकि membrane में यह plus है दोस्तों अगर आप बाद करें हम build quality में दोनों power banks की तो आपको MI की build quality better मिलती है ऐसा नहीं है कि membrane की build quality ठीक नहीं है but MI comparatively आपको अच्छी build quality provide करता है तो friends membrane आपको 2.1 ampere provide करता है जबकि MI आपको 3.6 ampere provide करता है और दोस्तों इसमें एक positive यह जो कि दोनों में है वो है कि दोनों lithium polymer battery इनमें लगी हुई है तो यह long lasting है और बहुत ही efficient है personally friends मैं membrane का power bank use भी करता हूं तो ऐसा huge कोई drawback आज तक नहीं है और यह fast charging तो नहीं है लेकिन rapidly phone को charge करता है और overall embryonic Indian company है और यह इंडिया में ही made in India है और जबकि MI assembled in India only है इसमें make in India यह made in India mention होता है लेकिन यह चाइना में बनता है और कुछ shares इसको चाइना में ज्यादा beneficial होता है इसलिए अब यह आपके उपर है दोस्तों और अगर बात करें recommendation की तो MI is offering better something cons are there but इसके बावजूद भी MI best है और it's very popular but अगर आप prefer करते हैं कि आप Indian product को use करना चाहते हैं तो Embrane अपने इंडिया की company है और बढ़ियां offer कर रही है लेकिन कुछ इसके drawbacks है तो आप इसको swim decide कर सकते हैं so thank you so much इस video को देखने के लिए आपका बहुत बहुत thank you दोस्तों और technical ग्यानी को support करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत आभार और आप इस तरह से में support कर रहें इससे हमें और भी inspiration मिलती है ताकि हम आपके लिए लगातार continuously काम करते रहें और better work करें और आपकी tech में help करें जो भी टेक से related knowledge है वो आपको time to time provide करें even best provide करें so thank you so much see you in the next video till then bye bye हुआ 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 हुआ